अगस्त 2024 का आगाज हो चुका है और इस महीने उस विधाता ने कन्या राशि के जीवन में क्या कुछ लिख रखा है ग्रहों के माध्यम से, आज इसी बात को हम समझने जा रहे हैं। पूरे एक महीने के दौरान क्या रहेंगे आपके स्वास्थ्य की स्थिति, धन की स्थिति, इस बात को हम जानेंगे। कैरियर को हम जानेंगे, आपके भाग्य की स्थिति, इसकी प्रबलता को हम जानेंगे और साथ ही साथ वो कौन सी तारीख होंगी वो आपके लिए सफलता कारक होंगी, इस तारीखों को हम जानेंगे। किन तारीखों में हमें सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी, इस बात को हम जानेंगे। साथ ही साथ हम जानने वाले हैं किस एक सर्वश्रेष्ठ उपाय से इस अगस्त के महीने को हम बेहतर बना सकते हैं, इस बात को भी हम जानेंगे। बने रहिएगा, कहीं जाइएगा मत। समझते हैं आपके अपने राशि के इस सुखद परिणाम को। इस महीने के प्रारंभ में ही चंद्रदेव आपके कैरियर भाव को सुशोभित कर रहे होंगे। ये एक अच्छी अनुभूति से युक्त आप इसे मानिएगा, क्योंकि चंद्रमा जब किसी स्थान पर होता है, चंद्रमा हमारा मन होता है और यही मन इस समय पर स्थित होगा हमारे कर्म क्षेत्र को लेकर के, और इसीलिए ये महीना कैरियर में कुछ सुखद अनुभूतियों को आपको जरूर दिला जाता है। दसमेश जो बनते हैं, कैरियर के जो मालिक बनते हैं, वही होते हैं बुध। और वास्तव में इस महीने बुध एक ऐसी स्थिति पर रहेंगे जहां पर वक्री मार्गी के खेल से युक्त रहेंगे। बुध जब वक्री मार्गी के पूरे इस महीने 28 तारीख तक कभी वक्री होंगे, मार्गी होंगे, अर्थात ये एक अभी स्थान पर प्राप्त है, आपके बारहवें घर पर बैठे हैं कन्या राशि के, और ये पुनः एक बार फिर से एकादश भाव का स्थान भी आपको देंगे। आपके अपने राशि के स्वामी हैं, तो दो स्थानों पर आपको ध्यान रखना है। एक तो स्वास्थ्य पर भी वक्री मार्गी अर्थात नरमा गर्मी की स्थिति आ सकती है। दूसरे तरफ पर यही आपके एक ऐसे स्थान पर है जो हमको बुद्धि की प्रबलता यदि देखना है, हम बुध को देखते हैं और बुध वक्री मार्गी का खेल खेलेंगे, अर्थात हमारे अंदर भी उस असमंजस की स्थिति इस महीने ज़्यादा रहेगी। किसी डिसीजन को लेकर के हम कंफ्यूज हो सकते हैं, तो इसके लिए भगवान श्री गणेश जी पर इस महीने हरा दुर्वा अर्पण जरूर कीजिएगा, आपकी कामना सिद्ध होते हुए नजर आएगी। अब समझते हैं ग्रहों के जो शासक होते हैं भगवान सूर्य नारायण, क्या कुछ उन्होंने प्रदान किया। तो इस महीने भगवान सूर्य स्वयं बैठे हैं आपके इनकम भाव पर। लाभ के दृष्टिकोण से ये महीना 16 तारीख तक का अनुकूल ही रहेगा और इसके बाद तो और अच्छी स्थिति आ जाती है, क्योंकि सूर्य इस समय पर अपने स्वयं की राशि पर होंगे। पूरे एक साल बाद एक महीने के लिए एक बार भगवान सूर्य नारायण अपनी राशि पर प्रवेश करते हैं और यही वो समय होगा 16 अगस्त से लेकर के 16 सितंबर तक का समय, जिस समय पर सूर्य बारहवें घर पर रहेंगे। कोई इन्वेस्टमेंट संबंधी काम करना है कर डालिएगा।
कोई ऐसा काम करना है जिससे विदेश से जुड़ा हुआ कोई कार्य करना है, कोई परिवर्तन चाहते हैं, कोई अपने कोई कार्य क्षेत्र में परिवर्तन चाहता है, कोई अपने निवास स्थान में परिवर्तन चाहता है, तो ये परिवर्तनीय स्थान रहेगा। वास्तव में जो बारहवां घर होता है जहां पर सूर्य भगवान प्रवेश करेंगे 16 तारीख से लेकर के 16 सितंबर तक रहेंगे, वो स्थान बदलाव का होता है। तो इसलिए बदलाव की स्थिति भी आपको इसी महीने देखने को मिल जाएगी। अब कैसा होगा आपका आर्थिक क्षेत्र, इस बात को जानते हैं। आर्थिक भाव के स्वामी, धन भाव के स्वामी बनते हैं शुक्राचार्य। एक ऐसे गुरु हैं जो दैत्यों के गुरु हैं। मृत संजीवनी विद्या के ये एक ऐसे जनक माने गए हैं जिन्होंने देवाधिदेव महादेव की आराधना से प्राप्त किया था इन्होंने। और यही शुक्र इस पूरे महीने के प्रारंभ से ही बारहवें घर पर सुशोभित होंगे। इन्वेस्टमेंट के हिसाब से बहुत अच्छा समय हो गया, कोई निवेश करना चाहते हैं अच्छा समय हो गया, मेडिटेशन ध्यान के लिए अच्छा समय हो गया, हॉस्पिटल संबंधित, चिकित्सालय संबंधी यदि आप परेशान हैं अपने परिवार को लेकर के या किसी कारण से वो खर्च करने की अधिकता बनती है, वो एक अनुकूल समय रहेगा। लेकिन जैसे ही ये 26 तारीख को, सॉरी 24 तारीख को, 24 अगस्त को यही शुक्र एक घर आगे प्रवेश करेंगे जो कन्या राशि पर ही आ जाएंगे। अब कन्या राशि पर इस शुक्र को नीच का माना गया है, लेकिन ध्यान रखिएगा ये आपके योग कारक बनते हैं। इस समय पर जो है 24 तारीख के बाद का समय स्वास्थ्य के लिए आपको ध्यान रखने का समय होगा इस महीने में। अब समझते हैं आपके संतान की स्थिति, आपकी बुद्धिमत्ता, आपके एजुकेशन, आपके प्रेम संबंध को। स्वामी बनते हैं शनि, और शनि इस समय पर आपके छठे भाव पर ही वक्री हो रहे हैं। वक्री होकर के पंचम भाव का परिणाम देंगे, प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता यहाँ पर आएगी। अपने स्वयं के एजुकेशन में हमको वृद्धि नजर आएगी, क्योंकि मेहनत भाव से देख रहे हैं, मतलब विद्यार्थी अपने एजुकेशन में ज़्यादा इस समय पर फोकस कर पाएंगे, मेहनत कर पाएंगे। शनि के कर्म के कारक हैं, वक्री हो रहे हैं, मतलब अपने कैरियर के लिए भी हम ज़्यादा इस समय पर प्रभावित स्थिति को प्राप्त करते हैं। पंचम के ही मालिक हैं, और इस कारण से ये एक ऐसा समय होगा जो मेरे मना स्मृति के अनुसार मुझे कार्य उस होते हुए नजर आएंगे। और ये मात्र अगस्त भर नहीं बल्कि 15 नवंबर तक का ये समय महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि शनिदेव 15 नवंबर तक वक्री स्थिति पर चल रहे हैं। नौकरी भाव पर ही शनि वक्री हो रहे हैं, ये वक्री हुए हैं, इसलिए नौकरी के दृष्टिकोण से जरूर ऐसा वातावरण आएगा। यदि आप चेंज करना चाहते हैं, यदि उसी में आप प्रमोशन चाहते हैं कि योग बन सकता है। डिपेंड ये भी करता है कि बर्थ चार्ट में क्या स्थिति बनी हुई है, लेकिन गोचर में जब ये वक्री हैं तो कोई ना कोई नौकरी से जुड़ा हुआ महत्वपूर्ण कार्य जरूर यहाँ पर सिद्ध करते हैं। अब चलते हैं दाम्पत्य स्थान। राहु बैठे हैं, दाम्पत्य पर ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी। राहु बैठे हैं, व्यापार के लिए अच्छा हो गया, व्यापार को बड़ा बनाएंगे। राहु के अंदर एक कार्य और भी होता है, हमको भय और भ्रम देते हैं राहु। तो व्यापार को लेकर के, कार्य क्षेत्र को लेकर के, कैरियर को लेकर के मन में भय और भ्रम की स्थिति आ सकती है। और राहु पहले से ही चल रहे हैं, इस समय पर राहु कुछ आपको छूट दे सकते हैं।
कारण क्या रहेगा? एक तो सावन का महीना चल रहा है, भगवान शिव की आराधना से ये राहु नतमस्तक रहते हैं सदैव, इसलिए भगवान शिव की आराधना इस सावन के महीने में करना मत भूलिएगा। ये जो अगस्त का महीना होगा लगभग सावन के भगवान शिव की कृपा है उससे सराबोर होगा। और इसी महीने में ही एक अच्छा संजोग बनता है जब श्री कृष्ण जन्माष्टमी का योग आता है 26 अगस्त को। उस दिन भगवान श्री कृष्ण की आराधना कीजिएगा, उनके ओम नमो भगवते वासुदेवाय का मंत्र जाप जरूर कीजिएगा। कम से कम एक सवा आठ की संख्या में करेंगे, लेकिन करेंगे ही करेंगे आप। इससे क्या होगा, आपका गुरु तत्व मजबूत होगा। गुरु बैठे कहाँ हैं? गुरु बैठे हैं भाग्य भाव में। निश्चय मानिए भाग्य की जागृति सदैव की भांति इस समय पर और अधिक प्रभावी रहेगी। देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्य भाव पर हैं। अब उस हिसाब से देखा जाए तो पूरा इस महीने भर आपके भाग्य को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि डिग्री वाइज इनकी कैपेबिलिटी काफ़ी मजबूत है और ये अभी तक नहीं बल्कि मई 2025 तक आपके भाग्य को सपोर्ट करने के लिए खड़े हैं। यदि किसी काम में डिले हो रहा है, कोई काम हमारा नहीं बन पा रहा है, तो भाग्य मेरा साथ में यहाँ पर प्राप्त हो गया। विशेष बात तो तब हो जाती है जब मंगल भी इनके संग आ गए हैं। एक तरफ तो गुरु और दूसरी तरफ मंगल, अर्थात देव पुरोहित, देवगुरु बृहस्पति और मंगल साहस का प्रतीक। लाभ भाव को देखते हैं तो लाभ भाव के स्वामी चंद्रमा है, चंद्रमा कैरियर भाव पर है, तो काम से जुड़ा हुआ कोई अच्छा महत्वपूर्ण निर्णय इस समय पर आ सकता है। सूर्य स्वयं लाभ भाव पर बैठे हैं तो कोई मनोकामना पूर्ण हो सकती है, कोई कामनाओं की सिद्धि यहाँ पर निकल करके सामने आती है। खर्चे के भाव पर सूर्य इस भाव के स्वामी हैं और सूर्य अभी अपने से बारहवें गए हैं, तो इसलिए खर्चे यहाँ पर कुछ नियंत्रण से युक्त होंगे, या फिर ऐसे खर्च होंगे जो मेरे लिए अनुकूल हो, जो मुझे आवश्यक हो, उस कार्य पर इस महीने खर्च होंगे। किसी नए व्यक्ति का आपके साथ मिलन हो सकता है, कोई पुराने मित्र आपसे मिल सकते हैं, उनसे फोन पे बात हो सकता है और उनके द्वारा आपके समस्या का समाधान मिल सकता है। अब कौन सी वो तारीख है जो आपके लिए अनुकूल होगा, कौन सी वो तारीखें हैं जहां आपको सतर्कता से परिपूर्ण रखना होगा, इस बात को जानते हैं। कन्या राशि के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण तारीखें होंगी अगस्त 2024 में, वो तारीखें हैं 3 अगस्त, 4, 8, 9, 10, 13, 14, 30 और 31 तारीख आपके लिए अनुकूल साबित होंगी। इसके विपरीत जिन तारीखों में हमें सतर्कता रखनी होगी वो तारीखें होंगी 6, 7, 16, 17, 23, 24 और 25 तारीख को हमें सतर्क रहने की आवश्यकता भी बनती है। यदि इस दिन भी कोई आवश्यक कार्य करना हो तो अपने गुरुवर का आशीर्वाद लेकर के, अपने इष्ट देव का सुमिरन करके आप किसी कार्य को संपन्न करा सकते हैं। निश्चय मानिए कार्य सिद्ध की ओर अग्रसर होते हुए नजर जरूर आती है। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।